हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू माइन व्लॉग संतोश फुर्मा व्लॉग बड़ी भ्यानों को रादे रादे बच्चों को धीर सारा प्यार और बड़ों को चरण इसपर्श और मैं अब ब्लॉग बना रही हूं और टाइम हो रहा है चार बजने में दस मिनटे हैं तब मैंने ब्लॉग बनाना शुरू किया है और आज सुभा से मैं सो रही थी तो मेता में ठीक नहीं थी मैंने आप लोग के साथ में जैसे शेयर किया था तो मैं शांपू गई थी कल शांपू डॉक्टर से दवाई देने के लिए पेट बस मैंने दवाई लेकर राई हूं और खलका खाना खाने के लिए बोला है तो अब चार बज गई है तो मैं उठीती साड़े तीन बजे सुभा की सुभा मैं फूजा बगारा करके मैं नाच्ता किया और नाच्ता करके मैं दवाई खाके और मुझे एक्दम नसासा होने लग करना दाल रोकत नहीं है दाल रोकर मैं façon तो मैं खाना हूंगी फवही सिंपल खाना है हमारा और पेट में दुखनती ना इस वजए से सिंपल शाखना हो गया है अर गया तो आप लोग तो थो चो यहां दुखनले की में मेरे खाना खाना लेजीये और साथ मैं है चया वखे लाल चावल वना लाट पना ल informal phenomenon कर दिया। उब को Quand लोग मुझे बदानाकिय। बूहा बहुत बीकट लावन बना कर दिया। जो आप लोग मुझे बताना आपके सहर में कैसी keeping पड़ ली यह Uh कि अजले नाब करों रहेell से हो और 24 पिर विटो भी इजएITY शुनें को मिर्खशा करबस। है तो आप लोग मुझे कमेंट कर ऑना बारिश में जो की तरहरा बारी घ्रष की जहर है कि उत eerste नहीं हमई पहलाए कि ओना विख्षर होराए कि अर्श के नहीं हो रही है और मैंने कही बार आप लोगों से पूछा गी हैं लेकिन आप नहीं बताते हो, कोई भी नहीं बताता मुझे तो चलो कोई बात नहीं और मुझसे कोई कहीं बते लिए वह बूशता है, मैं तो बता देती हूँ, बिंदास बता देती हूँ, उसमें क्या चुपानी बात है जिस सेर में रह रहे हैं, उस सेर दीघंगर बता देमें — तो मैं तो बता देती हुूं, जब खेता है आप सुचो कि पून खाता है तो आपसाओ कर चारि सही खाना कहता है जो निकाल ली हमने प्लेट उसमें रख लेते हैं रोटियां और दाल कल लेते हैं कटोरी में और मटके से लेने चलती है ठंडा थंडा पानी और मटके का पानी सच में बड़ा accountability बहुत थंडा पानी हो जाता है और इसकोपरНе तरह से लगा Rather a ने पानी थंड़ थंड़ रहता है न मुझे उमीद नहीं थी और पहले बाला मतका था ना यह उससे भी ज्यादा थंड़ पानी इस वाले मतके का है और बाहर अधेरा थेरा अंदर जाकर थोड़ा उजालास आया है तो चली फ्रेंट्स कहना खा लेते हैं दालोगी सलाद और मतके कशची का पानी अंदल लेके चलनी के और यहां मेरा बेटा भी खाना खा रहा है यशू इसकी भी तविट भी ठीक नहीं है इसको फीवर आ गया है मौसम चेंज रहा है इस वज़े से इसको फीवर आ गया थे तो चलिए अब पहले में खाना खा लेती हूं फिर आप लोगो करता दिए कर दो और खाना काने के आदे घंटे बाद ही में लग ई चाइ सब्ध बनाने के लिए California मैं कि पाओ शेंगे करम मुझे पाओ चाय यख़ब उक्ति पीन् Margained दाओक पीना तो बस मैंने चाय बनने के लिए लिए खाना खाने के तुरहती रगदी थी और मिती चाय भाते सोफ़ीम पक्कति पॉप सबस्ट मैं चाय दी लाद कई है कभी कोई मुझसे कह देगा न कि डोलक बचा दो तो बिलकुल यह उंगलियां नहीं चलेंगी लेकिन देखिए आप सिलिप पे कैसे खड़े खड़े बज रही है और उसके बाद में मुझे एकदम याद आया तुरंती सडनली जिसे कहते हैं न याद आना ऐसे मुझे याद आया कि खड़े हैं तो इससे क्यों न हम बरतन भी लगा लेती हैं तो मैंने पीच में कैमरे को रोके और बरतन भी लगाए और टोकरे में से बरतन भी खाली कर दिये और उसके बाद में अब चाए चान ले रही हूँ और चाए फिर देने के लिए भी जाऊंगी और इसी कामों को कड़ते करते सारा दिन पता नहीं मेरा कैसे निकल जाता है मुझे खुदी नहीं पता लगता है आज तो मैंने काफी आराम भी किया था और मैं पहले चाए दे के आऊंगी उसके बाद में आके फिर घर के काम में लगूँगी और तभी चाई भी प्यूँगी क्योंकि अगर मैं चाई पीने के लिए लग गई तो फिर बहुत देर हो जाएगी और उन लोगों की चाई भी ठंडी हो जाएगी और मैं उधर चाई लेके पहुंची तो लोग कहने लगे कि मैडम यहां तो पानी ही नहीं है तो मैंने टैंक जाके देखा ओपर चट पे और टैंक देखा तो बिल्कुल खाडी बड़ा था मोटर चलाई तो अभी पानी नहीं आ रहा था फिर मैंने पता नहीं कैसे कैसे पड़ोसियों की मदद से पानी की विवस्ता बनाई और उस चक्कर मेरे दो बंटे खराड हो गए फिर मैं आके लगी यहां आठ वजे आठ वजे आखके और जो चाई रखी थी पीछे से यशने क करने से खिर मेरे लिए नहीं चोड़ी तो मैंने आज चाई भी ने पी और फिर आने के बाद में इतनी लेट हो गई थी ना कि फिर मुझे चाय की याद नहीं अरही थी पिर मुझे काम की आ रही थी कि जल्दी मैं काम कर लो तो मेरा बहुत जल्दी नहीं बढ़ जाएगा और शाड़े आठ बज गए भई तक तो खाने पीने का इंतिजाम हो जाना चाहिए लेकिन अभी तो मैं आई हूँ और दुफैरी के बरतन भी पढ़े हैं माजने के लिए तो बस मैं जल्दी जल्दी से लग गई हूँ काम करने में और सबसे पहले अब ये सारे बरतन जितने भी हैं इन सब को इखटा करूँगी और इने पानी भर के रख दूँगी और उसके बाद में सलैप साफ बगरा कर दूँगी और मैं सबसे पहले बरतन वाश करूँगी बर अब भी मुझे बड़तन भी वाश करने हैं। दिमाग में वह चलती रहती है। अब यह काम नहीं हुआ। इस तरह से तो एक काम को कम से कम अंजाम के पहुचा दोंगी तो दिमाग से एक काम तो उतर जाएगा। कि कम नहीं देपी काम से और फ़र जाएग के सहहां?। आज मुझे सब्जी नहीं को कि इस तारह मैं नहीं आएगा। एक भिंडी की सब्जी बनाई थी और दाल बनाई थी तो दाल तो मैंने अपने लिए और शानू के लिए बनाई थी क्योंकि टॉक्टर न मुझे दाल के लिए बोला था और भिंडी नहीं बोला था तो इस तरह से मैंने दो सब्जियां बनाई थी तो दाल भी बनाई थी और करीवन आदा कटोरी भिंडी भी बच गई है और दो कटोरी करीवन दाल भी बच गई है तो इस तरह से मेरी दोनों सब्जियां थोड़ी थोड़ी बची हुई है तो अब बस मज़े जल्दी से कटना है पहले किचन की क्लीनिंग करने के बाद में मैंने बरतन वाश कर लिये है और मोटर चला के अब में इधर का घर का मतलब इजे बरतन वगएरा है इन्हें गोश करूंगी तो देखो कैसे मैं अकेली तोनों भर को मैनेज करके चल लई हूं घर को कैसे अकेली मैनेज करके चल लई हूं सच में बहुत परिशानी हो जाती है मुझे इधर का करके जाओ फिर उधर देखो फिर उधर से आओ इधर देखो दिन भार मेरे इतने चक्कर लगते रहते हैं कि मुझे घोस नहीं होता है और आज मैं सो गई थी ना उस चक्कर में आज अधर भी पानी नहीं है और इधर भी पानी नहीं है नहीं तो मैं दोपैरी के टैम में महां चली जाती और मुझे सोते सोते में ये हाल हो गया कि ना अज उधर पानी factors and तो आप फटापट से मैं सलाध की तयारी कर लेती हूँ और सलाध भी काट लोंगी और साथ में आठा भी लगा लोंगी तो ये दोनों काम मेरे एक साथ हो जाएंगे तो सलाद में बस मुझे खीरा, प्याज और चकुंदर ही काटनी है, तो खीरा काटके मैंने टिपे में भरके रख दिया है, इसे फ्रिज में लगा दूगी, और चकुंदर को भी प्रिज में लगा दूगी, और प्याज में चभी तुरंती काटोंगी, अभी नहीं काटोंगी नहीं तो फिर फ्रिज में या खीरों के अगर डिपे में रख दूँगी या कहीं भी रख दूँगी तो इसमेल हो जाएगी इस मतलब प्याज की इसमेल हो जाएगी इसी लिए वस खीरा और चकुंदर काटके रख दिये हैं फ्रिज में एक और रात को आठ बजे को बाहर से कपडे उतार के लेकर आई हूँ इसके बाद में ही लेकर आई हूँ मतलब मैंने बड़त लिएको नियूंतारा फिर्ति आन कर देज हैं सलाब काट लिए उसके बाद ही गय हूँ कपड़े लेने के लिए और साब्हे आठ लुगया होगा यह ज्यादा भी हो सकता देखे मैंने समय नहीं देखाए बिकुल भी और यहां पर मैं फोल्ड कर रही थी ना तब मुझे ही नोट मिला है आप लोग देखके बताना यह कितने का नोट है अगर मैं समझ जाओंगी आप लोगोंने अगर मुझे कमेंट करके बताया कि यह कितने करने का नोट है तो मैं समझ जाओंगी कि आप लोग मेरा व्लॉग वीडियो पूरी तरह से वाच करते हैं और नहीं तो मुझे बता लग जाएगा कि आप लोग सिर्फ करकर कर देखते हैं बाकी नहीं देखते काट कर देख लेते हैं तो चलिए अब मैं आपको अगले व्ल खाना सेकना रह जाएगा और ये कपड़े भी पुल्ड करके रख ले रही हूँ तो सच मानो एक गिरहनी को कितने काम होते हैं ना कोई ये कहना कि तुम करती क्या हो सारे दिन तो जब ये बात में किसी भी जेंट्स के मूझ से सुमती हूँ ना मुझे इतना धका सा लगता ह है कि बताइए सुभा की निकलती है लेडिस लोग जो जो जॉप करती है मैं उनकी कह रही हूँ कि सारा दिन वो फिर जॉप करती है घर पे आकर सुभा भी खाना बना के जाती है शाम को भी आकर खाना बनाती है अपने बच्चों की पूरी केर करती है अपने परिवार की केर और जो घर की रहने वाली ग्रहणा होती हैं। वो भी अपना पूरा दिन भचों में घर में लगाए रखती हैं। और मैं भी सारा दिन इसी तरह से काम में लगी रहती हूँ, तो आखिरकार और क्या करना चाहिए हम लोगों को, इससे ज़्यादा काम अगर हम लोग कर सकते, तो करते ही करते हैं, आप बताईए हैं, चोविस गंटे में से हम अठारा गंटे, उननीस गंटे तो लगे रहते हैं मातरम पे घंटे कितने बचते हैं, और उसमें भी ये सुनने को मिल जाए कि तुम करती क्या हो सारा दिन, तो सच में अगर शाबास ही ना मिले हैं, तो इस तरह की बाते भी ना सुनने को मिले हैं, तो ज़्यादा अच्छी लगती हैं, और देखिए मैं किसी की बुराई नह कि माग पे मत लेना, सिर्फ में एक नॉर्मल सी बात कर रही हो, और कुछ नहीं कर रही हो, और यहां पे मैंने आटा गूंत के तो रखी लिया था, तो यह हमारा आटा भी फूल गया है, अब हम जल्दे यल्दी से एक लेते हैं, खाना क्योंकि बच्चे भुके हैं, और मैं जाम में फस रही हैं, तो मैंने उनके फोन किया था, तो देखें जिन्दिगी में इतने सारे काम लगे पड़े हैं ना, कि सब अपनी अपनी दोड़ में, कहते हैं ना कि रेस की दोड़ में दोड़ रही हैं, और देखिए, फश्ट कोन आएगा, यह तो किसी को पता नहीं ह लेकिन हाँ, दोड़ सा भी रही हैं, तो फ्रेंट्स आप लोगों को मेरा व्लॉग वीडियो कैसा लगता है, आप मुझे कमेंट करके बताईए, अच्छा लगए तो लाइक कीजिए, फैमिली और फ्रेंट्स में शेयर कीजिए, और मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए सस्क्राइब करने के लिए इसलिए गूल रही हो, कि आपको मेरी रोजीना वीडियो पहुंच सकेगी, और आप रोज एक नई वीडियो देखेंगे, तो फ्रेंट्स आप लोग मुझे जरूर बताना, अगर मेरी बात आप लोगों को बुरी लगी हो, तो मुझे कमेंट करक जरूर बताना, और लीजिये मेरा खाना पीना हो गया, तो मैंने बच्चों को भी खिला दिया, हस्बेंट ने भी खा लिया, मैं भी लेके आ गई हो, आप भी खाना का लीजिये, थेंक यू पर वाचिंग